सिवनी जिले के घनसोर ब्लॉक के शिकार वन परिक्षेत्र में पशुपतिनाथ कंपनी और वन विभाग की मिलीभगत से वन भूमि में अवैध तरीके से पेड़ों को नष्ट कर मुराम की रोड बनाई जा रही है। जब ग्रामीणों को पता लगा तो ग्रामीणों ने सभी अधिकारियों के पास जाकर शिकायत की। जब ग्रामीणों को पता लगा तो ग्रामीणों ने सभी अधिकारियों के पास जाकर शिकायत की। जब वन विभाग शिकार कुंभकर्ण की नींद जागी और उन्होंने आ, आकर खाना पूर्ति का काम रुकवाया। ग्रामीणों का कहना है कि जंगलों में कई हजार तेंदुपत्ते के वृक्ष लगे हुए थे, जिससे हमारा जीवन यापन होता था और हमारे बुजुर्गों से लेकर कई पीढ़ियों से तेंदुपत्ते से हम लोगों का गुजारा चलता था। मगर वन विभाग ने कंपनी से मोटी रकम लेकर सभी पेड़ों को बर्बाद कर दिया और जब हमारे द्वारा शिकायत की गई तो सिर्फ खाना पूर्ति का काम बंद कर दिया गया और अब हमारी रोजी रोटी कौन देगा। सिवनी जिले के घनसोर ब्लॉक में झाबुआ पावर लिमिटेड कंपनी का उपक्रम है, जो कोयले से बिजली उत्पाद करती है। उसे कोयले से सफ़ेद रख नहीं निकलती है, जिससे परिवहन के लिए पशुपतिनाथ कंपनी को इरिगेशन और प्लांट से कहीं दूर नष्ट करने के लिए ठेका दिया गया है, जो कि तीन साल का कार्य है। कंपनी द्वारा वन विभाग से मिली भगत कर ग्रामीणों के खेत के बीच से रोड बनाकर अवैध तरीके से वन भूमि के रोड बनाकर हरे भरे वृक्षों को नुकसान कर जबरदस्ती दबंगी कर रही है, जिसकी ग्रामीणों ने सभी जगह शिकायत की है। हमारे द्वारा वन परीक्षित अधिकारी शिकार कार्यालय में जाकर इस विषय में जानकारी प्राप्त करना चाहा गया तो वहां की रेंजर रुचि पटेल द्वारा कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं कराई गई। ऐसा लगता है कि वन परीक्षित अधिकारी की मिली भगत से पूरा कार्य हुआ है।
मैं दादाजी
मेरा श्री ज्ञान सिंह यूने ग्रा ग्राम मुंडा।
कौन से गांव में रहते हैं? मुंडा। क्या समस्या हो रही?
समाज हमारे तेंदू पत्ता पौधा जो कंपनी के द्वारा रोड बना रहे हैं ना, जो हमारी पौधा नष्ट करिए जा रहा हमारे हम तो गिनती का कर झाड़ जंगल में तो साहब लाखों झाड़ अभी है, है कि नहीं?
हम्म। कितने पौधे थे? अच्छा। हम्म।
हम एक एक कहाँ गिने साहब?
पूरे बर्बाद कर दिए।
जितने जहाँ से रोड गई तो फिर बर्बाद हो रहे हैं, हाँ।
पूरे बर्बाद कर दिया है ना? आपकी रोजी रोटी थी का?
अब भाई हम तेंदू पत्ता मेरे जो बाहर पक्के था टेन वन, वन विभाग में अध्यक्ष रह के जी।
आप अध्यक्ष हैं अभी भी?
हाँ, अभी नहीं, अभी हम मेरा दूसरा भाई, मैं तेंदू पत्ता का अध्यक्ष रहा तीन वर्ष।
अच्छा, तो अच्छी आय हो जाती थी।
हाँ जी। अरे हमारे दो दो लाख डेढ़ डेढ़ लाख टूटता था पत्ता।
अब
आज पिछले वर्ष देखिए आज तीस हजार गड्डी से आगे नहीं बढ़ी।
अच्छा, इनके कारण।
हाँ वो वो रोड भी वहाँ से रोड निकला। आप चल के पैदल रोड के बाजू में चल के देखिए साहब, देखो आपके जूता रंगते हैं या नहीं रंग।
तो वन विभाग वालों से आपने शिकायत नहीं करी?
सब शिकायत किए मैडम आई थी ये।
कब आई? जब पूरा बर्बाद हो गया तब आई।
भैया उनको जो खबर मिला कोई अधिकारी अब लकड़ी चोरी करके नागदार भी खबर मिलेगी जब वो पहुंचेगी।
अच्छा, तो यहाँ पे कोई उनके कर्मचारी आते जाते नहीं थे क्या वन विभाग के?
किनकी? बस बुला आए साहब जब आए भी।
अच्छा, बुलाए हैं तो आए, नहीं तो नहीं आते हैं।
वो का के?
ठीक। तो दादाजी क्या नाम है?
मेरा चमरू प्रसाद मरावी, ग्राम मुंडा का निवासी हूँ।
अच्छा, क्या समस्या हो रही?
समस्या ये है कि जो रोड जो बन रही है ना, इससे तेंदू जो झाड़ हैं वो पूरे खोद के बर्बाद कर दिए, करीब करीब लाख से भी ऊपर होंगे।
हाँ। अच्छा, कितने किलोमीटर दूर घुस गई वन विभाग में?
जा करीब करीब दो किलोमीटर करीब घुस गई।
अच्छा, दो किलोमीटर दूर घुस गई। वन विभाग को किसने बताया?
वन विभाग को हमने खबर दी, जब मैडम आई तो उनने रोक लगा गई हैं।
हाँ। अच्छा, तो इससे पहले दो किलोमीटर दूर वन में घुस गई पूरी रोड बनते हुए, तो वन विभाग को पता ही नहीं क्या सोया रह गया?
पता नहीं इसका तो हमने जानकारी दी तब वो लोग आए।
कुछ काश्तकारी
अच्छा।
हम्म।
से गया है कुछ वन विभाग से गया साहब क्यों झूठ बोले?